नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं acharyaaekdev रोज की तरह आज का भी मैं dainik rashifal कार्यक्रम में हाजिर हूं। और आज दिनांक दस दस मंगलवार, दस दस मंगलवार एकादशी कृष्ण पक्ष अश्विनी नक्षत्र का आज का तिथि जो है वो एकादशी है, कृष्ण पक्ष है, नक्षत्र मघा है, योग साध्य है, करण बल्व है और करण कौलव है, वार मंगलवार और माह जो है अश्विनी मास, चंद्र राशि जो है वो सिंह राशि है, सूर्य का गोचर kanya राशि में। और आ, आज का सभी नक्षत्रों के भी बारे में बता देता हूँ। आज का नक्षत्र गोचर जो है, आज सूर्य kanya राशि में, चंद्र सिंह राशि में, बुध kanya राशि में, शुक्र सिंह राशि में और मंगल तुला राशि में और गुरु मेष राशि में, शनि कुंभ राशि में और राहु मेष राशि में, केतु तुला राशि में। इसी आधार पे आज का राशि dainik rashifal मैं आप सभी को बताऊंगा। आज का राहु काल जो है तीन बजे दोपहर के तीन बजे से लेकर के चार बज के अट्ठाईस मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त जो है वो ग्यारह बज के तैतालीस मिनट से लेकर के बारह बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। ये अभिजीत मुहूर्त में जो भी आप काम करेंगे शुभ काम के लिए, अगर पूरे दिन कोई काम मुहूर्त अच्छा आपको ना मिले तो आप उसमें एक जो है अभिजीत मुहूर्त जो है उसका आप चयन करके आप उसमें शुभ काम कर सकते हैं। इसी आधार पे चलते हैं अपने राशि फल कार्यक्रम पे। उससे पहले अगर चैनल को आप लाइक ना किए तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर कीजिए। तो आज मेष राशि से शुरुआत करते हैं। तो मेष राशि के जातकों का आज का पूरे दिन के हाल में बता रहा हूँ सभी राशि के लिए। तो मेष राशि के जातकों का आज का दिन भाग्य सितारे क्या कह रहे हैं? तो मेष राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। वरिष्ठ सदस्यों के प्रति आदर एवं सम्मान बढ़ेगा। बंधु बंधुओं के आप करीब बने रहेंगे। आपके साहस व पराक्रम में वृद्धि होगी और आपको।
अपने किसी परिजन की ओर से कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। यदि आपने किसी काम को भाग्य के भरोसे किया तो उससे आपको अच्छा लाभ मिलेगा। सामाजिक गतिविधियों में तेजी आएगी और आप अपनी जिम्मेदारियां को बखूबी निभाएंगे। वृषभ राशि वाले, आज का दिन आपके लिए आपके भाग्य सितारे क्या लेकर के आए हैं, तो चलिए जानते हैं। वृषभ राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए आनंदमय रहने वाला है। आपको कोई प्रिय मूल्यवान वस्तु भेंट स्वरूप प्राप्त हो सकती है। कुछ नए लोगों से मेलजोल बढ़ने में आप कामयाब रहेंगे। पारिवारिक विषय के प्रति आपकी रुचि रहेगी। आपके घर मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन होने से आप व्यस्त रहेंगे और जीवन साथी के साथ यदि रिश्तों में कुछ अनबन चल रही थी तो आप उसे बेहतर करने की पूरी कोशिश करेंगे। आवश्यक कार्य पर आप पूरा ध्यान दें। संतान को संस्कारों और परंपराओं का पाठ बढ़ाएंगे। कार्य क्षेत्र में किसी की किसी की हुई गलती के लिए आपको पछतावा होगा। मिथुन राशि वाले, आज का दिन आपके लिए लिए क्या लेकर क्या है? आज का दिन आपके लिए कला कौशल में सुधार लेकर आएगा और अपने यदि किसी योजना में धन लगाया तो उसे आपको अच्छा लाभ मिलेगा। आपकी अनोखी कोशिश रंग लाएगी और आपके चारों ओर का वातावरण खुशनुमा रहेगा। आप घर व बाहर लोगों की अपेक्षाओं पर खरे उतरेंगे। राजनीति में कार्यरत लोगों को किसी बड़े पद की प्राप्ति हो सकती है, लेकिन आप कार्य क्षेत्र में किसी पर आंख मूंद कर भरोसा न कर न करें, नहीं तो समस्या हो सकती है। कर्क राशि वाले जातकों का आज का दिन आपके लिए परोपकार के कार्य से जुड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा। आपको किसी भी विदेश में रह रहे परिजनों से कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। आपको अनजान लोगों से लेन देन करने में स्पष्टता बनाए रखनी हो, होगी, नहीं तो समस्या होगी। आपको किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का मौका मिल सकता है। अपने बढ़ते खर्चों पर आपको लगाम लगानी होगी, नहीं तो समस्या होगी। किसी कानूनी मामले में आपको धैर्य निम्रता बनाए रखनी होगी। रिश्तों के प्रति आज आप सजग रहें। सिंह राशि वाले आज का दिन आपका आपका और सिंह राशि वाले आज का दिन आपके भाग्य सितारे क्या कहते हैं? आज का दिन आपके लिए आकस्मिक धन लाभ के दिलाने वाले हैं। साथ स्थायित्व की भावना को बल मिलेगा। निजी जीवन में चल रही समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा और आप खुशहाल रहेंगे, लेकिन आपको महत्वपूर्ण मामलों में सावधान रहने, रहना होगा। आपको अपने किसी काम में लापरवाही करने से बचना होगा, नहीं तो समस्या होगी। व्यापार में आप तेजी ला सकते हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। किसी विपक्षी से आप ना उलझे, नहीं तो वह आपको कोई गलत सलाह दे सकता है। कन्या राशि के जातकों का आज का दिन क्या कहते हैं भाग सितारा? कन्या राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। आप अपने व्यापार में तेजी लाने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन आपने किसी पार्टनर से आपको कोई नुकसान हो सकता है। आप समय का सदुपयोग करेंगे, नहीं तो आपके कुछ काम लटक सकते हैं। बिजनेस के किसी योजना पर आप अच्छा खासा धन व्यय करेंगे। आप अपने बजट को बनाकर चलेंगे तो आपके लिए बहु <clears throat> बेहतर रहेगा। आपकी कुछ नए लोगों से मुलाकात होगी और कला कौशल का कौशल पर आपका पूरा जोर रहेगा। तुला राशि, आज आज का दिन आपके लिए विभिन्न क्षेत्रों से में आपको अच्छा देखने को मिलेगा। कामकाज में गति देंगे और मेल जोल बढ़ाने पर आपका पूरा जोर रहेगा। किसी धार्मिक व मांगलिक कार्यक्रम में आपको सम्मिलित होने का मौका मिलेगा और आप अपने स्वभाव में विनम्रता बनाए रखें। दीर्घकालीन योजनाओं को गति मिलेगी। किसी समझौते पर आप बहुत ही सोच विचार कर दस्तक <clears throat> करें। सभी क्षेत्रों में आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे। बड़ों का सहयोग व समर्थन आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। वृश्चिक राशि वाले, आज का दिन आपके लिए तरक्की दिलाने वाला रहेगा। आप अपने आवश्यक कामों की सूचना बनाकर आगे बढ़ें तो आपके लिए बेहतर रहेगा और अपनी वाणी और व्यवहार में सजगता बनाए रखें। आपको खान पान पर पर सावधानी रखना, रहना होगा, नहीं तो आपको कोई पेट संबंधी समस्या हो सकती है। आप घर व बाहर सोच विचार कर कोई निर्णय लें, लेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। किसी सरकारी योजना का आपको पूरा लाभ मिलेगा। आप अपनी सुख सुविधाओं की वस्तुओं की भी खरीदारी कर सकते हैं। धनु राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा रहेगा? धनु राशि वाले जातकों का आज का भाग सितारा आज का दिन आपके लिए सुख समृद्धि को बढ़ाने वाला रहेगा। किसी भूमि भवन आदि के मामलों में आपको सक्रियता बनाए रखना होगा और आपको भरोसा आप जीते, जीतने में कायम रहेंगे। कुछ महत्वपूर्ण मामलों में आप सावधान रहें। किसी बड़े लक्ष्य पर आप फोकस बनाए रखें। सबको साथ लेकर चलने की कोशिश भी आपको कामयाबी हो भी हो हासिल होगी और दाम्पत्य जीवन में सरलता बनी रहेगी। संतान से आपको किसी किए हुए वादे को पूरा करना होगा। मकर राशि वाले जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? आज का दिन मकर राशि वाले जातकों का सरकारी क्षेत्र में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है और और आपके लिए सरकारी काम में उनके नियमों को पूरा ध्यान से और किसी प्रलोभ में आने से बचें, नहीं तो समस्या होगी। सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को किसी अच्छे काम के लिए सम्मानित किया जा सकता है। आप करीब मेहनत के बाद कार्य क्षेत्र में कोई बड़ी उपलब्धि हासिल कर सकते हैं और अपने कर्तव्यों के प्रति सजग रहेंगे, लेकिन किसी के बहकावे में न आए। यदि आपने किसी को धन उधार देने का सोचा है तो बिल्कुल ना दें, नहीं तो आपके उस धन के वापस आने की संभावना बहुत कम है। कुंभ राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा रहेगा? आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। प्रतिस्पर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। महत्वपूर्ण कार्य पर आपका पूरा फोकस रहेगा और आपके घर किसी अतिथि का आगमन होने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपको धन संबंधित मामलों में धैर्य बनाए रखना होगा होगा और किसी से आप कोई ज़रूरी जानकारी शेयर ना करें, नहीं तो समस्या होगी। आपको किसी अप्रिय व्यक्ति से मुलाकात होगी, जिसके बाद आपको कोई शुभ सूचना भी सुनने को मिल सकती है। आपको किसी लाभ की योजना पर पूरा ध्यान देना होगा, नहीं तो समस्या होगी। मीन राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा रहेगा? आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। आपको कार्य क्षेत्र में कोई बड़ी उपलब्धि मिल सकती है। आप अपनी सुख सुविधाओं की खरीदारी पर भी अच्छा खासा धन व्यय करेंगे। आपका किसी नई संपत्ति को खरीदने का सपना पूरा हो सकता है। विद्यार्थियों को शिक्षा में आ रही समस्याओं के लिए आपने मित्रों से बातचीत करनी होगी। भावनात्मक मामलों में आपको धैर्य बनाए रखना होगा और आप किसी जिद और अहंकार भरी बातें ना करें, नहीं तो समस्या हो सकती है। भौतिक विषयों पर आप पूरा जोर देंगे। इसी के साथ अपनी वाणी पे नियंत्रण रख <clears throat> इसी राधे राधे।